क्यू फोर के रिजल्ट आ गए हैं। मैंने कल आपको इस पर एक वीडियो बना के दिया था कि चाहे तो आप एग्जिट कर सकते हो, क्योंकि मैंने ये जो शेयर रिकमेंड किया था तीन सौ रुपये के भाव पर रिकमेंड किया था और आज इस शेयर की वैल्यू है तेरह सौ रुपये। तो शेयर ऑलमोस्ट तीन गुना बढ़ गया है। एक रुपये का डिविडेंड दिया है। चेक करते हैं कैसे रिजल्ट आते हुए आपको देखने को मिल रहे हैं, क्या रिजल्ट अच्छे आए हैं, ख़राब आए हैं, कैसे रिजल्ट आए हैं चेक कर लेते हैं। वन रुपीज़ का उन्होंने डिविडेंड डिक्लेयर किया है। बात करते हैं फिगर्स की, तो जो भी फिगर्स होंगे इन करोड़ आते हुए आपको देखने को मिलने वाले। तो जो भी फिगर्स होंगे इन करोड़ होंगे। इनकम की बात करें thirteen thousand six hundred crore, last year last quarter थी eleven thousand, last year same quarter थी थर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें तो बढ़ा है। लास्ट ईयर से इस क्वार्टर की बात करें तो फ्लैट आया है। सालाना बेसिस पर बात करें तो हल्का सा आपको चार हज़ार करोड़ का लॉस होता हुआ देखने को मिल रहा है। लॉस इन सेंस इनकम कम आई है। प्रॉफिट फॉर द पीरियड की बात करते हैं, एक्सपेंसेस भी सेम ही है जैसे थे, ऑलमोस्ट सेम ही है, फ्लैट एक्सपेंसेस है। एक एक्सेप्शनल लॉस हुआ है तो ये याद रखना, कंपनी को एक एक्सेप्शनल लॉस हुआ है। नोट फाइव में आप जाओगे तो पता चलेगा क्यों लॉस हुआ है। वन सेवेंटी नाइन यानी वन एट्टी करोड़ का एक एक्सेप्शनल लॉस होता हुआ देखने को मिला है और एक प्रॉफिट भी हुआ है। एक्सेप्शनल प्रॉफिट तो नहीं कहेंगे, लेकिन जॉइंट एंटिटीज़ के थ्रू एक प्रॉफिट भी हुआ है, तो उसको आप एडजस्ट कर लीजिएगा। तो total profit for the period की अगर हम बात करें तो आया है three thirty two crore, last quarter था थ्री फोर्टी थ्री और लास्ट ईयर सेम क्वार्टर था nine thousand ninety six crore. Year on year basis बात करें तो इस पूरे साल कंपनी लास्ट पूरी ईयर कंपनी ने कमाया था वन थाउजेंड फोर्टी करोड़, इस पूरे साल में कमाया वन थाउजेंड फोर्टी फाइव करोड़। और अब आप देखिए शेयर की वैल्यू क्या हो गई है। जो मेरे को कल डाउट हो रहा था, मेरे लिए रिजल्ट अच्छे बिल्कुल भी नहीं आते हुए देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि अगर आप ईपीएस देखोगे तो दो की ईपीएस पे अभी भी चल रहा है। लास्ट क्वार्टर भी दो की ईपीएस पे चल रहा था, कई बार एक की ईपीएस पे चल रहा था। तो एक की ईपीएस दो हुई है तो इसका मतलब कोई बहुत बड़ा जंप आता हुआ नहीं देखने को मिला है कि शेयर वैल्यू तीन गुना हो गई है। तो शेयर वैल्यू मैंने कल ही वीडियो बना के आप सभी को एक अलर्ट दे दिया था कि प्लीज़ अगर आपकी कोई पोजीशन है या आपके पास शेयर है, मेरे ओपिनियन तो यही होगा कि आप उसमें से एग्जिट करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि अब काफ़ी हैवी वॉल्यूम आ गया, मतलब हैवी प्राइस बढ़ गया उसका, एट हंड्रेड परसेंट का रिटर्न दे दिया है उसने एक साल के अंदर। तो मेरे ख्याल से वो एक जस्टिसेबल नहीं है, क्योंकि रिजल्ट में एज सच कोई दम नहीं है। और सालाना बेसिस पे भी अगर आप बात करोगे तो लास्ट ईयर बल्कि दस का ईपीएस था, अब की बार तो आठ का ही ईपीएस हो गया है। तो ईपीएस गिरा है, रिजल्ट ख़राब आए हैं, रिजल्ट बिल्कुल भी अच्छे नहीं आए हैं, शेयर के लिए काफ़ी नेगेटिव होगा। मैंने एग्जिट कर लिया था, मैंने आप लोगों को भी रिकमेंड किया था। आज सुबह तक आपको तेरह सौ के भाव मिल रहे थे शेयर के ऊपर, अब मेरे को पता नहीं क्या वैल्यू मिल रही होगी। चेक कर लेते हैं Adani Enterprise. Adani Enterprise की अगर हम बात करें, Adani enterprise share value, enterprise share value check कर लेते हैं हम। तो अभी आप देख सकते हो कि शेयर आपको आ, मतलब कुछ रिजल्ट पे कुछ एज सच बहुत बड़ा आपको कोई मूव आता हुआ देखने को नहीं मिल रहा है, वही अभी बारह सौ सत्तर के आसपास चल रहा है। मेरे लिए तो अभी काफ़ी ओवरबॉट हो गया। अगर वापस ये शेयर आठ सौ नौ सौ की रेंज में आता है तो आप हल्का सा खरीदने की सोच सकते हो, बहुत बड़ी क्वांटिटी भी नहीं, क्योंकि आठ सौ नौ सौ की रेंज में भी ये बहुत महंगा होगा। 185 का E P S, 185 का पी ई, सॉरी 185 का पी ई रेशो है इसका, तो इतना कोई बहुत ये कोई वैल्यूएबल कंपनी नहीं है कि आप उसको इतना वैल्यूएशन दोगे, वो भी अडानी ग्रुप की जिसमें कर्ज ज़्यादा रहता है। तो मैं तो बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा। अगर आपके पास ये शेयर है, मैंने कल ही वीडियो बना के डाला था, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एक Giveaway वीडियो मिलेगा, उसे भी चेक कर सकते हो। लॉन्ग टर्म के लिए मेरा ऑलरेडी उस टाइम जब वो डेढ़ सौ दो सौ रुपये पे मिल रहा था तब मैंने खरीदा था तीन सौ रुपये के आसपास। मैंने आपको कहा था कि अगर आप दो साल वेट करोगे तो इसमें थाउजेंड का टारगेट मिलेगा, लेकिन छः महीने में ही हमें हज़ार का टारगेट क्या तेरह सौ का टारगेट मिल गया है। तो अब इससे ऊपर मैं इस शेयर को जाता हुआ देखता नहीं हूँ इस रिजल्ट के हिसाब से, तो मुझे तो रिजल्ट उतने कुछ खास लगे नहीं। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।